Welcome to news BABA YouTube channel. दोस्तों, सरकार ने यहाँ पे ऐलान किया है कि सभी राशन कार्ड धारकों को डीबीटी के ज़रिए एक हज़ार रुपये मदद के रूप में दिए जाएँगे। जी दोस्तों, हालाँकि इसका फ़ायदा उन्हीं राशन कार्ड धारकों को मिलेगा जिनकी आधार जो है सीडिंग हो चुकी है। अब आपको बताने वाला हूँ कि आधार सीडिंग क्या होती है और किन किन कैंडिडेट को इसका फ़ायदा मिलने वाला है, कौन जो है राशन कार्ड धारक है, कौन पात्र है जिनको एक हज़ार रुपये मदद के तौर पर मिलने वाले हैं। बने रहे इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वीडियो को स्किप ना करें। उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं और पहली बार वीडियो पर विजिट किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में घंटी वाले बटन को जरूर दबा ले। दोस्तों, कोरोना संक्रमण से निपटने के लिए केंद्र सरकार के साथ राज्य सरकारें भी अपने स्तर पर प्रदेश के लोगों को राहत देने की भरपूर कोशिश कर रही है। जी दोस्तों, यहाँ पे बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी ऐलान किया है कि लॉकडाउन के मद्देनज़र खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत सभी राशन कार्ड धारकों को डीबीटी यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के जरिए मदद के रूप में एक हज़ार रुपये प्रति परिवार दिया जाएगा। हालाँकि इसके लिए आधार सीडिंग जरूरी है। मुख्यमंत्री जी ने निर्देश दिया है कि डीबीटी ट्रांसफ़र की गति तेज की जाए और लाभार्थियों को कम से कम समय में मनी ट्रांसफ़र करने की कार्रवाई सुनिश्चित की जाए। उन्होंने कहा कि जिन राशन कार्ड धारकों की आधार सीडिंग नहीं हो पाई है, उनकी सीडिंग जल्द कराकर एक हज़ार रुपये का भुगतान किया जाए। जैसा आप देख सकते हो, यहाँ पर ट्विटर पे भी जो है नीतीश कुमार ने ये पोस्ट डाली है। लिखा है कि जिन राशन कार्ड धारकों की आधार सीडिंग नहीं हो पाई है, उनकी सीडिंग शीघ्र कराकर एक हज़ार रुपये का भुगतान करने का निर्देश दिया गया है। आप लोगों को बता देता हूँ कि क्या होती है आधार सीडिंग, कैसे करा सकते हैं आप आधार सीडिंग को। आधार कार्ड को बैंक खाते से जोड़ना आधार सीडिंग कहलाता है। इससे सरकार को अपनी योजनाओं को लागू करने में आसानी होगी तथा योजनाओं से मिलने वाली सब्सिडी ग्राहक के खाते तक आसानी से पहुंचाया जा सकता है। यानी कि आपका जो बैंक अकाउंट है वो आधार कार्ड से लिंक होना बेहद ज़रूरी है। जी दोस्तों, आप घर बैठे कैसे कर सकते हैं आधार सीडिंग, वो भी आपको बताने वाला हूँ। ऑनलाइन आधार सीडिंग कैसे होगी, बैंक अकाउंट को आधार से जोड़ने का काम घर बैठे ऑनलाइन किया जा सकता है। सबसे पहले इंटरनेट बैंकिंग लॉगिन करें, इसके बाद अपडेट आधार कार्ड डिटेल या फिर आधार कार्ड सीडिंग ऑप्शन पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद एक नया पेज ओपन होगा जिसमें अपना आधार कार्ड नंबर अपडेट कर सबमिट कर दे। बैंक आपसे अपना मोबाइल नंबर कंफर्म करने के लिए कहेगा और फिर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आधार अपडेट होने की जानकारी मैसेज कर दी जाएगी। जिन कैंडिडेट के पास नेट बैंकिंग है वो अपनी आधार सीडिंग को कर सकता है।
जहाँ दोस्तों एसएमएस द्वारा भी आप आधार नंबर अपने अकाउंट से लिंक कर सकते हैं। इसके लिए आपका नंबर बैंक के साथ रजिस्टर्ड होना चाहिए। स्टेट बैंक के कस्टमर आधार नंबर और खाता नंबर लिखकर पाँच छः सात छः सात छः पर मैसेज कर सकते हैं। अगर आपका मोबाइल नंबर बैंक के साथ रजिस्टर्ड नहीं या फिर आपका आधार पहले से ही लिंक है तो आपको बैंक की ओर से रिप्लाई में एक मैसेज आ जाएगा। अगर आपका मोबाइल नंबर बैंक के साथ रजिस्टर्ड है तो अपडेट के साथ संबंध में कंफर्मेशन का मैसेज आएगा। कई बैंकों ने अभी एसएमएस से आधार अपडेट करने की सुविधा शुरू नहीं की है और बहुत से बैंकों ने आधार अपडेट करने की सुविधा जो है शुरू कर दी है। दोस्तों, अगर आपके पास एटीएम है तो एसबीआई समेत कुछ बैंक एटीएम के माध्यम से भी आधार कार्ड लिंक करने की सुविधा दे रहे हैं। इसके लिए एटीएम में कार्ड स्वाइप कर अपना पिन डालें और फिर सर्विस रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन सेलेक्ट करें। इस मेन्यू में आधार कार्ड रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन सेलेक्ट करें या फिर जो भी संबंधित ऑप्शन हो उसे चुनें। इसके बाद आप अपने अकाउंट का प्रकार चुनें, बचत खाता या चालू खाता, और अपना आधार कार्ड अपडेट करें। इसके अलावा जिस बैंक में आपका अकाउंट है उसकी ब्रांच को विजिट कर भी आधार सीडिंग करवा सकते हैं। इसके लिए आपको आधार कार्ड रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के बैंक पासबुक की ज़रूरत होगी। अगर आपका राशन कार्ड आधार कार्ड से लिंक नहीं तो यह काम भी ऑनलाइन किया जा सकता है। पहले आधार की आधिकारिक वेबसाइट पर जाए, लॉगिन करने के बाद मेनू में बेनिफिट ऑप्शन का सिलेक्ट करें। यहाँ राशन कार्ड का ऑप्शन मिलेगा जिस पर क्लिक करना है। ज़रूरी जानकारी भरने के बाद प्रोसेस करना है। वेरिफिकेशन के बाद रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक नोटिफिकेशन आ जाएगा। इसके अलावा यह काम आधार सेंटर या जन सुविधा केंद्र पर भी उपलब्ध है। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और घंटी वाले बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि न्यूज़ बाबा हमेशा 100% विश्वसनीय, सटीक एवं सत्य सूचनाएं लेकर आता है और आगे भी लेकर आते रहेंगे। तो मिलते हैं कोई लेटेस्ट अपडेट के साथ। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन या कमेंट है तो प्लीज़ हमें करें, आपका उत्तर एकदम तुरंत आपको मिलेगा। कोई भी जानकारी लेनी है तो कमेंट में पता कर सकता है। Instagram, Facebook आदि को फॉलो कर ले। मिलते हैं नई नोटिफिकेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।